नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बहुत ही खूबसूरत सा स्वेटर का डिज़ाइन बनाने के लिए बताऊंगी। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट पे दे सकते हैं। तो इसके लिए हम सबसे पहले छः के मल्टीप्लस में फंदा डाल लेंगे। जितना आपको स्वेटर के अनुसार, आप अपने स्वेटर के अनुसार फंदा डालिए और ये फंदा जो है आप छः के मल्टीप्लस में डालिए। तो छः के मल्टीप्लस में आपको जितना फंदा डालना है डाल दीजिए और एक फंदा आप एक्स्ट्रा डाल दीजिए। उसके बाद आप बॉर्डर बना लीजिए। जिस भी तरह का आपको बॉर्डर बनाना हो वैसा बॉर्डर बना लीजिए। आप हमारे चैनल पर जाकर बॉर्डर का डिज़ाइन देख सकते हैं। बहुत सारा डिज़ाइन हम बॉर्डर का दिए हैं। आपको जो भी पसंद में आए वो बॉर्डर आप अपने स्वेटर में दे सकते हैं। उसके बाद जब आप बॉर्डर बना लीजिए तब आप इस डिज़ाइन को शुरू कीजिए। तो इस डिज़ाइन को शुरू करने के लिए हम क्या करेंगे, देखिए सबसे पहले सबसे पहले पहला फंदा को इस तरह से उतार लीजिए। उसके बाद धागा को ऐसे आगे कर लीजिए और एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच फंदा को इस सलाई पर बिना बुने उतार लीजिए। उसके बाद धागा को ऐसे पीछे कर दीजिए और एक फंदा सीधा बना लीजिए। देखिए इस तरह से सीधा बना लीजिए। फिर धागा आगे कीजिए और पांच फंदा को बिना बुने उतार लीजिए। तीन, चार, पाँच। फिर धागा पीछे करना है और एक फंदा को सीधा बुन लेना है। फिर धागा आगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच फंदा को बिना बुने उतार लेना है। धागा पीछे और एक फंदा सीधा बनाना है। फिर धागा आगे और एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच फंदा बिना बुने उतार लेंगे। फिर धागा पीछे करेंगे और लास्ट के एक फंदा को ऐसे सीधा बुन लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारा जो हम छोटा सा नमूना बना रहे हैं तो ये हमारा पांचों ये पूरा बन गया है। अब उल्टा के तरफ से बनाएंगे। उल्टा के तरफ से देखिए पहला फंदा को उल्टा से उतार लेंगे और सभी फंदा को उल्टा से बुन देंगे। जितना फंदा है सबको उल्टा बुन लेंगे। तो उल्टा सारा फंदा बुन लेते हैं।
तो देखिए यहाँ पर हम उल्टा की तरफ से पूरा बना लिए हैं और हमारा ये एक सलाई, दो सलाई जो है पूरा हो गया है। अब हम इसी तरह से आगे तीसरा सलाई में भी वही प्रोसेस करेंगे जो कि हम पहला सलाई में किए थे। पहला फंदा को उतार लेंगे, धागा को आगे करेंगे और पांच फंदा हम इस तरह से बिना बुने उतार लेंगे। और जो फंदा हम सीधा बनाए थे फिर धागा पीछे करेंगे और जो फंदा सीधा बनाए थे उसको हम सीधा बना लेंगे। देखिए इस तरह से। फिर धागा आगे करेंगे और पांच फंदा को बिना बुने उतार लेंगे। इस तरह से आपको ध्यान में रखना है कि ये पांच फंदा को उतारना है और जो फंदा हम बुने थे सीधा, फिर धागा पीछे करके उसी को सीधा बुनेंगे। देखिए इस तरह से। तो इस तरह से जब हम प्रोसेस करेंगे तो पांच बार हम इसी तरह से ये धागा जो है हमारा पांच बार होना चाहिए। यानी कि अभी हम दूसरा बार कर रहे हैं और इस तरह से हमारा पांच फंदा इस तरह से ये जो लंबा लंबा धागा जा रहा है ये पांच होना चाहिए। तो हम ये पूरा सिलाई बना करके पांच ये बना के पांच रो और उसके बाद हम आपको आगे का प्रोसेस बताते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम पांच रो बना लिए हैं। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच बार इसको हम बना लिए हैं। अब हम इस पर दूसरा कलर का धागा को ऐड कर लिए हैं। यहाँ पर दूसरा कलर धागा ऐड कर लो सभी और उसके बाद देखो कैसे बनाना है। पहला फंदा को सीधा से उतार लेंगे, उतार लिए। अब यहाँ पर एक फंदा को जो हम दूसरा धागा लगाए हैं उससे हम बुनेंगे। देखिए एक, दो, दो फंदा इससे बना लिए और तीसरा फंदा जो कि बीच में है उसके पहले हम क्या करेंगे, ऐसे करके सब इस सब धागा के नीचे से ऐसे चार धागा को ऐसे ऊपर कर लेंगे और पांचवा धागा जो ये पांचवा धागा है इसको हम इस तरह से नीचे से ऐसे निकाल करके आगे लाएंगे। देखिए इसको ऐसे पकड़ेंगे और इसको इस धागा को इस तरह से हम ऐसे नीचे से ऐसे आगे ले आएंगे और इसको हम इस तरह से सलाई पर चढ़ा देंगे। देखिए इस तरह से पीछे से लाके और इसको हम इस तरह से दो फंदा को, ये जो तीसरा फंदा बीच वाला फंदा है इस दोनों फंदा को मिला करके ऐसे एक फंदा बना लेंगे। देखिए इस तरह से दो फंदा का एक फंदा बना देंगे। अब फिर इस दो फंदा को सीधा बना लेंगे और जिस फंदा को कि हम बना रहे हैं इसको भी हम सीधा बुन लेंगे। देखिए इस तरह से हमारा ये फंदा इधर आ जाएगा।
ये फंदा जो है यहाँ आ जाएगा। अब हम यहाँ पर भी उसी तरह करेंगे। देखिए दो फंदा को सीधा बना लिए। अब यहाँ पर तीन, तीसरा फंदा के नीचे के पास में हम ये चौथा फंदा को ऐसे करके ऐसे पीछे से ऐसे ले आएंगे और इसको इस सलाई पर ऐसे चढ़ा देंगे और ये दो फंदा को एक फंदा बना लेंगे ऐसे, देखिए इस तरह से, और फिर तीन फंदा को सीधा बना लेंगे। यहाँ पर कहिए तो पांच फंदा हमको सीधा बनाना है। पांच फंदा सीधा बनाएंगे और छठा फंदा में इस तरह से तीसरा फंदा को ले करके ऐसे और चौथा फंदा को यहाँ से इस तरह से हमको पीछे से ऐसे नीचे से ऊपर ले जाना है। देखिए ये फंदा को ऊपर ले जा करके इसको सलाई पे चढ़ा देंगे और ये दो तीसरा फंदा है इसको मिला करके हम यहाँ पर एक फंदा बना देंगे। फिर पांच फंदा को सीधा बना देंगे। तीन, चार, पाँच सीधा बना लिए। अब ये तीसरा फंदा के पास में फिर से उसी तरह देखिए चार पांचों फंदा को लिए और चौथा फंदा जो सबसे लास्ट वाला फंदा है उसको इस तरह से निकाल लेंगे और ऐसे सलाई पे चढ़ा देंगे और दो फंदा का यहाँ एक फंदा कर देंगे इस तरह से, और फिर ये लास्ट में चारों फंदा को सीधा बना देंगे। देखिए इस तरह से हम पूरी सिलाई बनाएंगे। अब हम उल्टा के तरफ से पूरी सिलाई उल्टा बना लेंगे। यहाँ पर देखिए हम पूरी सिलाई उल्टा के तरफ से बना लिए हैं और अब हम सीधा के तरफ से बनाएंगे। तो देखिए पहला फंदा को सीधा से उतार लेंगे और दो फंदा पहले सीधा बना लेंगे। एक, दो, दो फंदा सीधा बना लिए। अब फिर हम इसी तरह जैसे कि पहली सिलाई में किए थे उसी तरह से देखिए ये एक, दो, तीन, इस बार तीन फंदा के बाद जो चौथा फंदा है इसको हम ऊपर लाएंगे ऐसे और ऊपर ला करके इस तरह से इस पे चढ़ा देंगे और ये दो फंदा का यहाँ पर एक फंदा कर लेंगे बीच वाला फंदा में, देखिए इस तरह से। और फिर यहाँ पांच फंदा सीधा बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच।
पांच फंदा सीधा बना लिए। अब फिर उसी तरह करेंगे। देखिए एक दो तीन चार, चौथा में जो इस बार है, जो लास्ट वाला फंदा है, धागा है, इसको हम इस तरह से नीचे से लाएंगे। देखिए लास्ट वाला मेरा ये वाला है, तो इसको हम नीचे से इस तरह से लाएंगे और इसको सलाई पे ऐसे चढ़ा देंगे और ये दो फंदा को एक फंदा बना देंगे। देखिए इस तरह से, और फिर यहाँ पर पांच फंदा सीधा बनाएंगे। दो तीन चार पाँच, इस तरह से पूरी सिलाई हम बनाते जाएंगे पांच फंदा। तो देखिए यहाँ पर हम पूरी सिलाई बना लिए हैं और पीछे की तरफ से उल्टा पूरा बना लिए हैं। अब उसी तरह से हम फिर हर सिलाई में बनाते जाएंगे। तो देखिए यहाँ एक फंदा को उतार लिए और एक दो, दो फंदा सीधा बना लिए और अब यहाँ से जो तीसरा वाला फंदा है इसको हम इस तरह से लेंगे। दो को हम इस तरह से लिए, अब ये तीसरा वाला फंदा को इस तरह से सीधा से चढ़ाएंगे और यहाँ पर एक दो फंदा का एक फंदा कर दिए, फिर पांच फंदा सीधा, एक दो तीन चार पाँच, पांच फंदा सीधा बना लिए। तो देखिए इस तरह से बन गया। अब हम इसमें भी उसी तरह करेंगे। देखिए यहाँ पर हम पूरी सिलाई बना के उल्टा के तरफ से पूरा उल्टा बना लिए। अब देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, इसको देखिए इस धागा को भी ऊपर लेते चलिए, तब जा कर के ये आपका जो है धागा छूटेगा नहीं। देखिए एक फंदा को उतार लिए, दो फंदा सीधा, एक दो, दो फंदा सीधा बना लिए। अब देखिए यहाँ पर बचा है दो ठो, दो धागा बचा है। तो अब लास्ट में एक धागा को इस तरह से एक धागा के नीचे से ऐसे निकालेंगे और इसको इस तरह से ऊपर सिलाई पे चढ़ा देंगे और यहाँ दो फंदा का एक फंदा कर लेंगे। देखिए इस तरह, और फिर पांच फंदा सीधा, दो तीन चार पाँच, पांच फंदा सीधा बना लिए। अब और ये जो है नीचे में है, तो नीचे वाला धागा को इस तरह से लेंगे और सिलाई पर ऐसे चढ़ा देंगे और दो फंदा का एक फंदा कर लेंगे इस तरह से।
अब लास्ट में एक बच गया है। इस तरह से पूरी सिलाई बनाएंगे और उल्टा के तरफ से उल्टा बनाएंगे। तो हम बना करके उसके बाद दिखाते हैं। ये हमारा हो गया है। अब हमारा है ये लास्ट सिलाई। तो देखिए इसको कैसे बनाएंगे। पहला फंदा को उतार लेंगे, दो फंदा सीधा बनाएंगे, एक दो, दो फंदा सीधा बना लिए। और अब जो एक फंदा अब बच गया है, देखिए एक ही धागा बचा हुआ है और सब पूरा हो गया। तो इसको अब इस पे चढ़ा करके दो फंदा का एक फंदा कर लेंगे। देखिए इस तरह इसको एक फंदा कर लेंगे। अब पांच फंदा सीधा बनाएंगे। पांच फंदा सीधा बना लिए। अब ये लास्ट में बचा है एक फंदा, इसको हम इस तरह सलाई पे चढ़ा करके दो फंदा का एक फंदा कर देंगे। इस तरह से पूरी सलाई बनाएंगे। देखिए यहाँ पर हमारा पूरा हो गया है और ये हमारा डिजाइन भी पूरा हो चुका है। और अब हम इसको फिर से इसी डिजाइन को अगर चाहें तो आप रिपीट कर सकते हैं, या चाहें तो आप एक नीचे किनारे के जैसा ऐसे बॉर्डर के जैसा भी दे सकते हैं, और अगर चाहें तो आप पूरे में भी इसी तरह का डिजाइन आप बना सकते हैं। और इस तरह का डिजाइन बनाने के लिए अब आपको फिर से सफ़ेद वाला जैसे यहाँ पर शुरू किए हैं उसी तरह से सफ़ेद वाला को यहाँ से शुरू करना है। बस वही प्रोसेस रहेगा जो नीचे रहता है, नीचे बना हुआ है, बस उसी तरह से आगे भी प्रोसेस करना है। तो दोस्तों आपको मेरा ये डिज़ाइन कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और ढेर सारा शेयर कीजिएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.